Himachal Pradesh में जारी उपचुनाव का दौर आज शाम 6 बजे थमने जा रहा है। वहीं अगर बात की जाए मंडी संसदीय क्षेत्र की, तो मंडी संसदीय क्षेत्र में होने जा रहे उपचुनाव लगातार हाई प्रोफाइल बने हुए हैं। वहीं अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर का गृह संसदीय क्षेत्र होने से यहां पर मुख्यमंत्री की प्रतिष्ठा दांव पर है। वहीं दूसरी ओर अगर कांग्रेस की बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह के द्वारा यहां पर चुनावी दांव खेला जा रहा है।
हिमाचल में एक लोकसभा और 3 विधानसभा सीटों के उपचुनाव को लेकर सियासी गलियारों में जहां हलचलें तेज हैं, वहीं आज से कई दिनों से चल रहा चुनावी शोरगुल भी थम गया है। कई दिनों तक चले चुनावी शोरगुल के बाद अब प्रत्याशी डोर टू डोर जाकर लोगों से वोट मांगेंगे। इस बार पहली बार ऐसा हुआ है कि चुनाव प्रचार अभियान 48 घंटे की बजाय 72 घंटे पहले ही थम गया है। कोरोना महामारी को देखते हुए और प्रत्याशियों द्वारा लगातार की जा रही कोरोना प्रोटोकॉल की अवहेलना को देखते हुए चुनाव आयोग ने ये फैसला लिया है। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन हिमाचल में उड़न खटोले भी काफी उड़े, क्योंकि मुख्यमंत्री जहां मंडी संसदीय क्षेत्र में जनसभाएं की, चुनाव प्रचार के आखिरी दिन हिमाचल में काफी घमासान देखने को मिला। ऐसे में दोनों पार्टियों ने मतदाताओं को लुभाने के लिए पूरा जोर लगाया। उपचुनाव के लिए हिमाचल में 2796 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं और इतनी ही पोलिंग पार्टियां लगाई गई हैं। पोलिंग दलों के साथ स्वास्थ्यकर्मी भी अलग से रखे गए हैं। 28 अक्टूबर को सभी पोलिंग पार्टियां रवाना हो जाएंगी, जबकि दूर दराज के क्षेत्रों के लिए पोलिंग पार्टियां रवाना हो चुकी हैं। वहीं महाराजाओं के काल का मंडप और आज का मंडी राजनीतिक राजधानी बन चुका है। इन दिनों सूबे की सियासत मंडी के उपचुनाव पर केंद्रित है। उपचुनाव की तैयारी पूरी। मंडी संसदीय क्षेत्र में 17 विधानसभा क्षेत्र आते हैं। मंडी संसदीय क्षेत्र में 2365 बूथ बनाए गए हैं। फतेहपुर में 141, अर्की में 151 बूथ बनाए गए हैं। जुब्बल कोटखाई में 136 पोलिंग बूथ बनाए गए हैं। मंडी की सियासत से कई सूबे के बड़े नेता उभर कर आए हैं, जिसमें पंडित सुखराम, वीरभद्र सिंह, प्रतिभा सिंह, कौल सिंह, प्रकाश चौधरी, महेश्वर सिंह, अनिल शर्मा, यहां तक कि जयराम ठाकुर भी इस लिस्ट में शामिल है। मंडी में लोकसभा सीट पर होने वाला उपचुनाव दिलचस्प होने वाला है। इस बार किसकी मंडी सीट? 1952 से अब तक मंडी में हुए कुल 18 चुनाव। अब तक बीजेपी ने मंडी लोकसभा सीट सिर्फ 5 बार जीती। कांग्रेस ने ये सीट 12 बार जीती, जबकि भारतीय लोकदल ने इसे एक बार जीता।
अब चुनाव है तो जाति, धर्म, मजहब को लेकर चर्चा होना भी लाजमी है। चलिए आपको बताते हैं क्या है मंडी लोकसभा सीट पर जातिगत समीकरण। मंडी लोकसभा सीट पर जातिगत समीकरण: राजपूत 39%, ब्राह्मण 29%, एससी 27%, एसटी और अन्य 6%। 30 अक्टूबर को मतदान होना है, 2 नवंबर को मतगणना होगी। सशस्त्र बलों की 17 कंपनियां चुनाव शांतिपूर्वक करवाने के लिए पहुंच चुकी है। कुल मिलाकर हिमाचल मतदान के लिए पूरी तरह से तैयार है। इसके साथ ही बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही दल अपनी पूरी ताकत झोंकने में लगे हैं। अब बीजेपी सीट को कांग्रेस से छीनने के लिए संघर्ष कर रही है, जबकि कांग्रेस इस सीट को हर कीमत पर बरकरार रखने के लिए पूरी कोशिश कर रही है। 2017 के विधानसभा चुनाव की मंडी में बात की जाए तो इस सीट से आने वाली 17 सीटों में से 13 सीटों पर बीजेपी ने कब्जा किया है और कांग्रेस को 3 सीटों से ही संतुष्ट होना पड़ा था, जबकि एक सीट निर्दलीय उम्मीदवार की झोली में आई थी। अब देखना ये होगा कि कांग्रेस अपने गढ़ में दोबारा वापसी कर पाएगी या फिर ये सीट बीजेपी के खाते में जाएगी।
30 अक्टूबर को होने वाले मतदान के बाद और 2 नवंबर को होने वाली मतगणना के बाद ही यह पता चलेगा कि मंडी संसदीय क्षेत्र को लेकर ऊंट किस करवट बैठने वाला है। Khabar Fast के लिए अपने कैमरामैन अमन के साथ मैं मंडी से उमेश भारद्वाज।